हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तो कॉलेटी एजूकेशन तो प्यार सात्यों पटवारी की पहली पारी का पेपर यानि की 23 अक्टोबर 2021 पहली पारी का पेपर में आपको स्वाल करवाने जा रहा हूं जिस इस्तर तक अपने मैथमेटिक और रीजनिंग को पड़ा है आप यह मानों की उसका महज 25 परसेंट लेवल ही पेपर में पूचा गया है बहुत ही इजी पेपर अगर देखा जाए तो आया है बहुत इंट्रेस्टिंग वे में जो है सारे क्वेशन आपको दिये हैं आप में से वह लोग जिन्हो 24 प्लस 166 अब आप देखो 222 में से 32 गया तो आपका कितना बच गया 240 और यह हो गया आपका इंटू में 300 और बटे में 17 इंटू 15 माइनस 15 तो 17 इंटू 15 करोगे तो यह हो जाएगा आपका 255 में से 15 गड़ा होगे 240 तो 240 से 240 सीधा गड़ गया तो आपका आंसर आगया 300 ओके तो इस परकार से अब देखो आपका next question कितना easy है बहुत आसानी से किया जा सकता है मैंने जब और आपको exactly यह question करवाया था जिसमें मैंने formula बताया था कि प्राकर संख्यों के वर्गों का और आपको 6 प्राकर संख्या लेनी है तो n की जगह आप अगर 6 डालोगे तो आपका तो है answer बनके आएगा वो आएगा 15.1 से ठीक है अब इससे आगे बढ़ते हैं देखो 91 जो question है वो कितना आसान है कि एक थेले में आपके एक रुपे के सिक्के हैं और 50 पैसे के सिक्के हैं और 25 पैसे के सिक्के हैं बकाइदा मैंने अनुपा समानुपात करवाया तब सेम यह question मैंने करवाया हुआ है तो वे लोग जिन्होंने पूरे वीडियो देखे हैं उनको तो मज़ा आ गया होगा देखना आप अगर सिक्कों के संख्या की बात करें तो सिक्कों की संख्या जो है वो है धाई अनुपात तीन अनुपात चार के इंदर जबकि दिया है उनका मुल यानि कि 240 रुपे उनका धन बनता है मैंने आपको समझाया था उस वीडियो में अगर आपने देखा हो तो की सिक्कों की संख्या को value में कैसे convert करते हैं तो दखिए सिक्कों की एक रुपए की जो संख्या है वो है धाई यानि कि धाई रुपए उनका मुल्य बनेगा और पचास पैसे के जो सिक्के हैं उनकी संख्या है तीन यानि कि डेड़ रुपए का मुल्य बनेगा और पचीस पैसे के जो सिक्के हैं उनकी संख्या है चार य अरे क्या मिल गया सुराग और आपको 50 पैसे की सिक्कों की संख्या लानी है जो तीन इकाई होगी यानि कि 420 में दिया पांस का भाग और गुणा किया तीन से तो यह आपका 252 अंसर आजाएगा ओके लेते नेक्स्ट अब देखो मैंने जब आपको 3D और 2D शेप का वीडियो दिया था उसके अंदर मैंने बेलन और गोले के फॉर्मुला बताए थे केवल फॉर्मुला सेट होने से यह क्वेशन का आंसर आजाएगा मैं आपको समझाता हूं इसको कैसे करना देखो इसने बोला है कि मैं सीधा क्वेशन पर आता हूं एक आपके पास बेलन है जिसकी त अथना पानी समा सकता है उतना पानी ऊपर उठेगा तो जितना गोले का आएतन है और पाई आज यह नोगी तकर गोले मैं को चारे बटे में जाएगा तो हाइट आजाएगी नौ बटे में चार सेंटीमीटर यह दो आपका पहला नौ बटे में चार सेंटीमीटर ओके ठीके अपना आगे बढ़ते हैं अगला क्वेशन तो बहुत ही आसान सीधा सीधा क्वेशन दे कि एक आदमी परती महा 875 रुपे खर्च करता है जबकि साड़े बारा परसेंट वो बचत करता है तो उसकी मासिक आये क्या है बताओ मुझे मासिक आये कितनी होगी मैंने आपको बताया कि सब कुछ अपने आप में 100 परसेंट है तो मास रुपे अरे क्या मिल गया सुराग और सारे पैटन मैंने आपको समझाया है जिन जिन टॉपिक के मैंने वीडियो डाले महज 25 परसेंट का जो पोर्षन है उतने में आपके सारे सवाल कवर हो रहे हैं यानि कि अपन 100 परसेंट डीप गएं 25 परसेंट पर आपके सारी क्वेशन स्वाल हो रहे हैं चलिए तो ने गुणा होने में उसको कितने साल लगेंगे अब एक चीज बतौओ मैंने आपको सादान ब्याज करवाया था तो बकाइदा समझाया था कि तीन गुणा धन होने का मतलब है एक रुपया तो इसके अंदर मूल धन है और दो रुपया इसके अंदर ब्याज है यानि कि दो भाग दिया इंटू कर दिया एक से यानि कि एक रुपया ब्याज होने में दस वर्ष का समय लगेगा तो इसका आपका अंसर है दस वर्ष बड़ी आसान बात है अब देखो चक्रवरती ब्याज का बकाइदा मैंने ये क्वेश्चन आपको वीडियो में करवाया हुआ है आप को का तो था चक्रवरती ब्याज के अंदर कि यहां पे तो आपका धन जो है वो गुणा होगा धन आपके गुणा होगा और यहां पे समय आपका प्लस होगा है ना देखो एन वर्षों के अंदर एन वर्षों के अंदर धन दो गुणा होता है तो अगले एन वर्षों में य यह डू अपना दूगुणा होगा यानि कि चारगुणा होगा तो एन और एर कितना हो गया 20 टूए वर्शों में धन्चारगुणा हो जाएगा तो इसका अंसर है कि टू एन वर्ष यानियो ऑफसृ नमबर six चीट टूएन वर्षों चड़ है तो उसका वजन कितना होगा सीधा आप 171 में 45 का भाग दे दोगे एक मीटर के छड़ का नाप आ गया और 12 से गुणा करोगे तो यह आपका 45.6 आ गया ओके यानि कि ऑप्सन नंबर पहला ओके अब अगर अगर अपने बात करें इस क्वेशन की तो मैं प्रॉपिट 26.8 पर्सेंट का लाब होता है तो फूट नहीं दी जाती तो लाब कितना होता यह सारा काम पर्सेंट में हो सकता है 13,560 रुपे को लेने की आवसिकता लिए आप यह मानों कि आपका क्रें मुले कितना है 100 रुपे और इस वस्तु को बेज करके आपने लाब कितना कमाया है लाब कमाया है 21.8 रुपे का यानि ये वस्तु आपकी बिकी है 121.8 रुपे में लेकिन ये कब हो पाया है ये तब हो पाया है जब उसने 12% की छूट दी है अंकित मुले पर 12% की छूट देने का मतलब समझ लो कि मानलो आपका अंकित मुले 100% है तो इस पर उसने 12% की छूट यानि कि माल बेचा है 88% के अंदर अंकीत मुल्य का 88% में माल बेचा है और वो बिका कितने में हैं 121.8 रुपे में अरे क्या मिल गया सुराज मिल गया अब आपको जो हैं अंकीत मुल्य लाना है तो बहुत आसान है 121.8 में सीधा 88% का भाग दे दो और गुणा कर दो 100 से तो ये 138.4 रुपे आ जाएगा यानि कि आप उस वस्तू का अंकीत मुल्य 138 रुपे था क्रे मुल्य 100 रुपे है अंकीत मुल्य 138 रुपे है 0.4 पैसे तो एक बात बताओ मुझे अगर अंकीत मुल्य पर वस्तू बेचे तो कितना एक्ष्टा कमाईगा 38.4 यानि कि उसको लाब होगा 38.4 का अगर वो अंकीत मुल्य पर वस्तू बेचे तो ठीक है आगे अपन बढ मुल्ले है वो साथ वस्तूओं के विक्रे मुल्ले के बराबर है तो इसको करने का बिल्कुल सोड तरीका मैंने आपको समझा रखा है कि करे वस्तू माइनस विक्रे वस्तू बटा विक्रे वस्तू इंटू सो दस मैसे साथ गया तो तीन सो तीन सो बटे में साथ यह देखो ती जित्रमिति के अंदर तो बहुत सारे ऐसे क्वेशन करवाएं एक आयत के लंबाई चोड़ाई का अंतर कितना है तेईस मीटर और यदि उसका परिमाप 206 मीटर है आयत का परिमाप होता है दो लंबाई प्लस चोड़ाई वो आपका 206 दिया है तो दो से कट गया यह 103 बार या प् electrolys जोड़ाई एक अंतर इसने कितना दिया है तेईस मिटर आपको इसका शतरफल सः आtoi को पता है क्या होता है लंबाई इंतु चौड़ाई तो 340को गे तो आपके क्या आयगा यह आजायेगा 840 ठीक है ओके ते चलिश ने आएगा यह आएगा आपका पचीस सो बीस आप गुणा करके देख लो 63 इंटू 40 तो चाइच चोबीस और चारतीया बारा ठीक यह आएगा पचीस सो बीस ओके अब अपना आगे बढ़ते हैं लेते हैं नेक्स्ट क्वेशन अपका आंसर है पचीस सो बीस एक आयत का क्षेत्रपल जो है उसकी लंबभाई को 10% बढ़ाया चोड़ाई को 10 परशन गढ़ाया अरे भाई क्षेत्रपल क्या होता है लंबभाई इंटू चोड़ाई इसको 10 परशन बढ़ाया यानि नबे दो रासी गुणा हो रही है बटे में एक बार सो नम नम निन्या ग्यारा नम निन्याणवे यानि सौ से कितना कम है एक तो एक परसेंट की कमी हो गई अप्सन नमबर डी ओके ठीक है अब मैं आगे बढ़ता हूं देखो नेक्स्ट क्वेशन क्या लिखा हुआ है यह रहा है केले की केमत बीस परसेंट गड़ाई गई दस रुपए में पांस केले अधिक मिलते हैं तो केले का प्राड़मिक मुले क्या था सीधा सा मतलब है कि दस रुपए में पांस केले एक्स्टा मिलते हैं 20 परसेंट केमत गई इसलिए तो आपन कहेंगे कि दस रुपए का 20 परसेंट केतना होता है दो रुपए यानि कि पहले दो रुपए में जितने केले आते थे अब उन दो रुपए की बच्चत हो गई केले का वरतमान मुले क्या हो गया दो रुपे यानि की 200 पैसे 200 पैसे में पांस का भाग दे दो 40 पैसे का अभी एक केला है एक केला अभी 40 पैसे का है आपको पूराना मुले लाना है तो पूराना मुले 100 परसेंट मान लो नया मुले 20 परसेंट गिरने के कारण 80 परसेंट हो ग का value आया और गुणा कर दिया सो से यह आपका 50 पैसे यानि की केले का पुराना मुले कितना था पचास पैसे का था ठीक है तो बहुत आसान है time and work मैंने करवाया तब बहुत बहुत डिटेल करवाया है जबकि question तो देखो आप कितना आसान पूचा गया है ध्यान देना 10 पूरुस की काम को 10 दिन में पूरा करते हैं और 10 दिन में पूरा करने के लिए 12 महिलाओं के आफसेक्ता पड़ती हैं काम को पूरा करने के लिए 15 पूरुस और 6 महिलाओं मिल जात देखो पूरुस दिन दो 10 पूरुस की थाखत एक है तो एक पूरुस की ताकत एक प्थाखत एक रहे है तो फो का में लगे रहे जेख के पेढ़ आ हगहर है तो pemben लोग कांने लग रहे हैं इसमाल यह ताकत हो गइब की यानि कि total ताकत अगुई 2, किसकी? 15 तो आपके पुरूश और प्लस में 6 आपकी महिलाई, ओके? 2 की ताकत है, अब 2 की ताकत से आपको 10 काम करवाना है, ये मिल के किते समय में काम करेंगे, तो 10 काम करवाना है, 2 की ताकत से आपके किते दिन लगेंगे? 5 दिन, बड़ा सिंपल है, option B, 5 दिन लगेंगे, ठीक है, अब मैं मिटाता हूँ, next दलता हूँ, चलिए, next question क्या है, देखो क्या लिखा हुआ है, कि 5 करमा के सम संख्याओं का ओसत A, B, C, D, E, वो 52 है, तो B, E का गुणंदफल, अरे भाही, इतने question करवाएं मैं इस मसले पे, ओसत वाले topic के इंदर जब आप देखो के तो आपको पता दलेगा, हूब हूँ, ऐसे तो खूब question करवाएं, 5 करमा के संख्याओं हैं, A, B, C, D, E, उनका ओसत, मैंने आपको समझाया था ना, कि करमा के संख्याओं में ओसत हमेसा 20 की संख्या होता है, तो ओसत 52 है, इसका मतलब ये C आपका कितना ह पल, ये तो B और ये E का गुणंपल, यानि कि 50 into 56 आप से पूछा है, ठीक है, तो ये आपका कितना हो जाएगा, 800, option number D, आप एक बार कल्कुलेसिन चेक कर लेना, ये 800 होगा, है ना, पची सो और 300, अठाइस हो गया, ठीक है, तो ये आपका आगया, option number D, अगर मैं इस question की ब ठीक है, क्या लिखा हुआ है, कि ये दी ABC आयत के, ABC आयाम के गनाब का आयतन V, और प्रिष्ट शत्रपल S है, तो एक बटा V किसके बराबर होगा, थोड़ा सा इसमें उन्होंने क्या किया है, कि जो आपका algebraic टेस्ट दिया है, इसको मैं आपको समझाता हूँ, एक गनाब की तीनों बुज़ाएं, A, B और C हैं, उसका आयतन क्या है, V, तो आयतन क्या होता है, लंबई इंटू, चोड़ाई इंटू, उन्चाई, और वो देदिया आपको V, और प्रिष्ट शेत्रपल आपको किता दिया है, S, तो अपने क्या करें, कि ये V बटे में आ जाए, तो अपन एक काम करते हैं अपन यह S S के बटे में लगा देते हैं V S के बटे में लगाते देखना कैसे आएगा तो S का VALUE कितना है 2 AB PLUS BC PLUS CA और V का VALUE कितना है बटे में AB और C अगर मैं इस दो को यहां से काटों तो ध्यान देना दो यहां आएगा ने आएगा बिल्कुल आएगा अब मैं यहां पर लिख देता हूँ S बता 2V अब कहने का मतलब ही तीनों अमाउंट के बटे में कौन लगेगा ABC तो यानि कि AB के बटे में जब ABC लगेगा तो ABC किसते बी कंसे दो कर देगा एक बटा सी ओगया तो इसी प्रकार से एक बटा सी फ्लस BC के बटे में ABC लगेगा तो BC कटेगा A बचेगा एक बचे गवा और C कड़ जाएगा ना अब एक और दो को मैं उद्र बेज़ो तो दो जाएगा आपके ऊपर और एस जाएगा बटे में और फिर ब्रेकेट के इंदर यह मसला रह जाएगा और यह मसला कौन है एक बटा ए प्लस एक बटा बी प्लस एक बटा सी अब देखो एक बटा वी बटाबर दो बटा एस यह आपका ऑप्शन नंबर सी तो देखो कहां मतलब यह मानो कि तीस तीस सेकंड में क्वेस्टन सौल हो रहे हैं एक्चुल में हम क्या है कि वीडियो कोर्स पटवरे से पहले नहीं लेके आप आए इसका हम मुझे बहुत ख टॉपिक जैसे इनपूट आउट्पूट को छोड़ दो आप अगर उस टॉपिक को छोड़ दे तो मैस एन रिजनिंग के सारे सवाल वो सौल की होंगे वह आप कमेंट में दिख जाएंगे काफी लोग जो जिन्होंने पूरा मैथमेटिक पढ़ा है उनका अनुभव यह र झाल